महाराष्ट्र में प्याज के दाम गिरने से किसानों की परेशानियाँ बढ़ गई हैं। इसी बीच शिंदे सरकार ने प्याज की गिरती कीमतों से परेशान हो रहे किसानों के लिए बड़ा फैसला किया है। प्याज के गिरते दामों के बाद किसान वित्तीय परेशानी से जूझ रहे हैं। इसीलिए राज्य सरकार ने केंद्रीय खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल से एक अपील की है। महाराष्ट्र सीएमओ कार्यालय के मुताबिक महाराष्ट्र सरकार ने पीयूष गोयल से National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India के जरिए राज्य भर में लगभग दो लाख टन प्याज खरीदने की अपील की है। महाराष्ट्र के लगातार गिरते प्याज की कीमतों से किसानों को काफी परेशानी झेलनी पड़ रही है, जिसकी वजह से राज्य के सीएम एकनाथ शिंदे ने केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल से अपील किया है कि वे नाफेड के जरिए कीमत स्टेबलाइजेशन कोष के माध्यम से दो लाख मीट्रिक टन प्याज खरीदे। सीएमओ के द्वारा जारी किए गए बयान में राज्य में प्याज के मौजूदा बिक्री की कीमत के बारे में कुछ नहीं बताया गया। आपको बता दें कि राज्य में प्याज मुख्य फसल है और देश की कुल सब्जी उत्पादन में इसका 35 से 40 फीसदी हिस्सा है। मानसून के साथ 2021-22 में प्याज का उत्पादन एक सौ छत्तीस लाख सत्तर हजार मीट्रिक टन तक जाने की उम्मीद जताई जा रही है, जो कि पिछले सीजन की तुलना में 20 लाख मीट्रिक टन अधिक है। हालाँकि मार्केट में प्याज के दामों में भारी गिरावट आने से किसानों में निराशा है। वहीं दूसरी तरफ श्रीलंका में बिगड़ते आर्थिक हालात भी प्याज की दामों में गिरावट की एक बड़ी वजह रही है। पिछले रिकॉर्ड को तोड़ते हुए केंद्र सरकार ने 2022-23 सीजन में ढाई लाख टन प्याज की खरीदी की है। वहीं अप्रैल जून के दौरान रबी की फसल में प्याज की कटाई देश के प्याज उत्पादन का पैंसठ फीसदी है, जो कि अक्टूबर नवंबर में खरीफ फसल की कटाई तक उपभोक्ता की मांग को पूरा करती है। बहरहाल देखना होगा कि क्या केंद्र सरकार प्याज खरीदेगी और किसानों को राहत देगी या नहीं। Bureau report, market times TV.